बिस्मिल्ला रख्मानी रहीम वेल्कम टो मैं ऑफिशल यूट्यूब चैनल हमायोज एजूटेन्मेंट टीवी दोस्तो आज का जो मेरा लेक्चर है वो कुरेंट अफेर्ट्स और जर्नल नालोज की सीरीज का पहला लेक्चर है जिसमें मैं मुफलिफ किसम के जो प्रवेलिंग और इंटरनेशनल इशूज हैं इन पर बात करूँगा और कोशिश करूँगा कि जो CSS, PMS और दूसरे competitive examination की aspirant हैं उनका जिया से जिया फाइदा हो सके और ये जो data उनसे मैं share करने जा रहा हूँ वो किसी ने किसी reference में या किसी ने किसी paper में वो लिखके हैं ताके उनके जिया से ज्यादा माक्स हा सके तो चलते हैं आज के अपने lecture की तरफ और आज का जो प्यारे दोस्तों topic है वो है क्रोना वाइरस प्यारे दोस्तों जैसा कि आप सबको पता है कि क्रोना वाइरस एक ऐसी वबा है जो सुनने में तो यही आया है कि चाइना से फैली है लेकिन अगर आप empirically और critically evaluate करें तो क्या आपको यह नहीं लगता कि इसके पीछे भी वही ताक्ते कार फरमा है जिन्हों ने 9-11 बर्पा किया और 9-11 के कई साल बाद हमें सचाई का पता चला कि 9-11 सचाई नहीं बलके एक engineer drama था सो यह भी दो व्यूज हैं कि कुछ लोग कहते हैं यह के कुदर्ती हाफ़ता कुछ लोग कहते हैं यह American Zionist Lobby का यह कारनम है और यह कुछ अर्से के बाद इनसानों को वाकि ही इसका पता चल जाएगा कि यह क्या बला है सो यह मैं अपने प्यारे दोस्तों पे छोड़ता हूँ कि वो इन दो स्कूल अफ थाट और या इन दो व्यूज को किस तरह evaluate करते हैं और किस तरह paper में लिख के आते हैं कि examiner जो वह उनसे बाद से मुत्विक हो या मुत्विक ना हो तो यह प्यारे बच्चों आप पे छोड़ते हैं कि आप इन दोनों चीज़ों को किस तरह evaluate करते हैं सो इसी coronavirus के सिलसले में तीन-चार चीज़े में आप से share करने जा रहा हूँ वो आप कोशिश कीजिएगा कि आपने उनकी जो जवाब वो डूंगना है और यह जो मैं आप से बात करने जा रहा हूँ आपने कोशिश करनी है कि इसके मुतलिक आपने data कठा करना है फिर आपका जो जवाब वो बहुत अच्छा तियार हो जाएगा प्यारे दोस्तों यहां एक छोटी सी वज़ात कर दूँ कि जो current affairs का paper है इसमें कोई भी data as such final या मुकमल नहीं है हाँ information अच्छी हो सकती है और काफी अच्छे level की कोई आपको provide कर सकता है book में भी आपको मिल सकती है लेकिन सारी information को process किस तरह करना है बात को किस तरह logical end की तरफ लेके जाना है प्यारे दोस्तों यह आप पर depend करेगा तो आज का जो पहला point आप वो है everything is under control everything is under control प्यारे दोस्तों इसका मतलब यह है यह जो corona virus है अगर इसको American Zionist Lobby की engineered plan के हवाले से देखा जाए तो वो कहते हैं जी के दुनिया की हर चीज़ को हमने अपने जिरे तसलत लेके आना है हमने हर चीज़ को control करना है because we are the ruler we are the superpower on the face of the earth because we are the biggest donors of funds to United Nations so जो जो पैसे ज्यादा हम देते हैं इसलिए हमारा ही सिक्का दुनिया के निजाम को चलाने के लिए चलेगा so everything is under control जो पैरे दोस्तों पहला आज का असूल है इसे भी आप कोशिश कीजिए इसके मतलए data कठा कीजिए और इसे for and against की सूरत में लिखने की कोशिश कीजिए पैरे दोस्तों जो दूसरी heading है वो है world government या one government पैरे दोस्तों आज के media में इस चीज़ पे भी बड़ी बात हो रही है world government या big government की इसमें भी आप different आरा और व्यूज पेपर में लिख सकते हैं लेकिन मेरा जो इसमें व्यूज ये है कि दुनिया जिस तरफ जा रही है जिस तरह Americans और Jewish पूरी दुनिया को control करने जा रहे हैं क्योंकि उनके parts funds ज्यादा है manpower उनके पास ज्यादा है फिर जो third world countries है उनके हुकम प्रानों को अपने साथ मिला कि अपने अजंडे को furtherance देना इन ताक्तों और इन power के लिए हमने माजी में भी देखा कोई मुश्किल काम नहीं है तो अगर तो इस वाले perspective को सामने रखा जाए तो फिर तो नदर आता है कि they will win लेकिन अगर मुसल्मानों की जजबा इमानी उन उनका नभी साथ सल्म की जाते अक्तस से प्यार है और अला ताला की जो divine power पर belief है अगर तो उनको सामने रखा जाए और नभी साथ सल्म की जो मुसलिफ अहदीश हैं घजबा हिंद के मतलिक उनको सामने रखा जाए और सबसे बढ़के पाकिस्तान का nuclear atomic power बना इस चीज़ को स तो आपने इस वाली हैडिंग को भी इसी तनाजर में discuss करने की कोशिश करना है लेकिन फिर वही request कोशिश कीजिएगा कि आपने इस बहस को किसी ना किसी logical end की तरफ लेके जाना है आज की जो third हैडिंग है वो है liberty दुनिया करोना वाइरिस के बाद आज़ादी के मतलब को यक अक्सर बदलता हुआ देख रही है क्या अज़ादी उस चीज़ का नाम होगा है जिसके मतलिक अमेरिका ज्यूश और बड़ी ताक्ते लोगों को कहा देंगे जी कि उन्होंने इतने वक्त में गुमना फिरना है कब उन्होंने घरों में लाउक डाउन होना है या लोगों की जो नकलो हर्फत है लोगों की मुवमेंट्स है उसको मौनिटर करने का नाम अज़ादी है तो प्यारे दोस्तों अज़ादी का जो मतलब है वो बिलकुल यक्सर चेंज होता जा रहा है और ये मुलकों की इन्फरादी ताकत और उनकी जो कौम है वो अगर अपने हुकमरानो के साथ मिल जाए तो वो ही कौम और वो ही जो हुकमरान है वो आज की जो प्रेवलेंट आज़ादी है उसको कुछ नई शकल दे सकते हैं और अपने मताबक इसको री शेप या री डिफाइन कर सकते हैं वरना जो दुनिया में हालात प्यारे दोस्तों पैदा होने जा रहे है वो आपके सामने है वो नहायत ही खतरनाक और बड़े कंट्रोल्ड और एंजिनरिंग किसम के हैं पैरे दोस्तों अगला है करोना वाइरस अब करोना वाइरस जैसे मैंने इंट्रो में भी बता दिया कि क्या ये कुदर्ती आफ़त है या एक एंजिनियर्ड है इसमें भी मु क्या इस्राइल है क्या अमेरिका और इस्राइल में ये वबा उसी तरह फैर रही है क्या अमवाद का सिल्सला अमेरिका और इस्राइल में उसी तरह जारी है जिस तरह पाकिस्तान इंडिया एरान सोडान और दूसरे इसलामी मुमालक में है तो इन चीजों को मदर नदर रख सहाफ है जिन्हें दुनिया का मिरी त्रीं शक्स होने का इज्ञाद वह जो मसूफ है वो उनके भी प्लैन सामने आ रहे हैं वो कभी कहते हैं है मेरे सबसे बड़ा दुश्मन है कभी हो थे हम ले दुनिया में मौजूद हर शख्स को वैक्सिन देनी है और वैक्सिन देने के बाद वो कहते हैं जी हम कंट्रोल करेंगे उन्हें चिप्स के जरीए और उन लोगों की निकलो हर्फत और उनकी जो मॉवमेंट्स को हम मॉनिटर करेंगे तो मेरी आज की इस लेक्चर और वीडियो प्रेगाम में Bill Gates से एक एक इलत्या है कि Bill Gates साहिब Allah-Talá रैंद लिया में जितने भी पैगंबर बेजए है नौध बिला आपका मर्तबा दॉलत ज़्यादा उने से किसी पैगंबर से बढ़के तो नहीं है नौध बिला नौध बिला अब Allah-Talá ने जतने भी पिगंबर बेज़े आला ताला ने इतनी अजीम हस्तियों से भी अपने लोगों की खिदमत, लोगों की बलाई और लोगों की वेलफेर का काम लिया है तो आप कौन होते हैं? थोड़ी सी दौलत आपने जमा कर लिया जो आला ताला की नजर में तो एक तिनके से भी कम है तो आप को ये किसने हक दिया? आप कौन होते हैं लोगों की जिन्दियों के, लोगों को मुस्तुबिल और लोगों के मतलिक इतने बड़े फैसले करने जा रहे हैं? आप रब बनने वही होता है जो मनजूरे खुदा होता है. तो आज का च्छटा पॉइंट है प्यारे दोस्तों वह है 5G टेकनॉलोजी अब हमने 5G टेकनॉलोजी को भी प्यारे दोस्तों बड़े सोज समय के लिखना है. आपको पता है कि पाकिस्तान में लोग बड़े अन्थिजीयस्टिक हैं टेली कम्यूनिकेशन जो अथार्टीज है और लोग जो मोबाइल की मार्किप्स वाले हैं वो बड़े अक्साइटीज हैं जी कि इंटरनेट बहुत तेजी से चलेगा लेकिन दूसरी तरफ देखा जाए तो जो इसकी जो रेज हैं वो बड़ी खतरनाक हैं वो जंगली हया चरिंद प्रेंद और बिलखसूस इंसानों के लिए जो इंसानी मेंटल है उनको यह किस कदर नुकसान पहुंचाने जा रही हैं तो हमने इस चीज़ को भी बैलंस ओट करना है हमने यह देखना है कि कोई भी स्भूलत इंसानों के लिए स्भूलत नहीं रहती अगर वो इंस कॉंसेट को आपने ही डिफाइन करना इसे प्रोव या डिस्प्रोव करना और फिर अपने पेपर में बहत्रीन एक व्यू लिखके अग्जैमिनर को बताना है कि असल कहानी क्या और असल हकीकत क्या एंड वाट और तो बी दी वैलफेर और अपकीप आफ पीपल और तो बी की अल्टिमेट एम अफ आल दीज ग्रैंड डिजाइन त्यारे दोस्तों आज का जो सेकंड लास्ट पॉइंट है वह नैनो चिप्स इसे और आई एफडी रिफ्ड आई एफडी के भी नाम से जाना जाता है तो इसमें में मेरी हमबल रिक्वेस्ट दोस्तों से यही है कि इ अजिसाम में आपने नैनो चिप्स लोगों को बिमारियों से बचाने और उनकी सफरिंग को कम करने के लिए लगानी है तो सौ बिसमिल्ला लेकिन अगर आपने लोगों को मॉवमेंट और लोगों को मॉनिटर करने के लिए नैनो चिप्स लगानी है तो अल्ला ताला का आप गुनेगार हो जाएंगे क्योंकि अल्ला ताला अपनी रियाया और अपने कुन्बे से जो नाइन साफिया जल्म कभी भी बरदाश नहीं कर सकता तो हमबल रिक्वेस्ट है कि इस वाली हेडिंग को भी अपने अनलिटिकल और कंपेरिटिव और एकलेक्टिक अनल्सिस से अटेम्ट करने की कोशिश प्यरे दोस्तों कीजिएगा और आज का आखरी जो पॉइंट अब हो है हार्ट प्रोजेक्ट प्यरे दोस्तों हार्ट प्रोजेक्ट में मस्नुई बारिश करवाई जाती है तो मस्नुई बारिश तो का जो काम है मस्नूवी बारश भी उन्ही अलाकों में भी अगर हो जहां खुश किसालिया जहां लोग भूख और गुर्बत के हाथों मर रहे हैं तो फिर तो ये टकनॉलोजी बड़ी अच्छी है इसे हम मोस्ट वैलकम कहते हैं लेकिन अगर जैसा के पहले दुनिया में भूख प्यास और नंग है अमेरिका आपको पता है दोस्तो कितनी गंदम हर साल समंदर की नदर करता है अफरीका में लोग कितने गुर्बत के हाथों मर रहे हैं अगर तो यह जो दुनिया चर रही है इसका मकसद भूख में और इदाफा है यह हाथ टेकनॉलोजी उन्ही गरीबों और उन्ही मिस्कीनों के खलाफ चलनी है तो फिर तो हम इसे बिलकुली निगेट करते हैं हम इसे बिलकुल डिसप्रूव करते हैं लेकिन अगर इसने गरीबों के काम हाना है उनको खुशकसाली गुरुबत और उनकी बूख नंग और अफलास में उनकी हल्प करनी है तो फिर हम इसको वेलकुम करते हैं क्योंके अल्टीमेटली यह दुनिया सेफर और बेस्ट प्लेस टू लिव इन तभी होगी और यह हम तबी कर सकते हैं जब हम तमाम रुवे जमी पे बसने वाले लोग तमाम साथ अचका ओर्ब्रुबा इक दूसरे का ख्याल करें और एक दूसरे का ख्याल करने के लिए – हमारे पास मज़ब की इसकाल बना सकते हैं अल्ला ताला आप सब का हम्यों नासिर रहे मेरे चैनल हमाईयोज एजुटेंमेंट टीजी पे दबारा रिक्वेस्ट है लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए ताकि इस तरह की वीडियो मैं आपकी खिद्मत में बनाता रहूं आप सब का बहुत शुक्रिया पाकिस्तान जिंदाबाद